प्रेम से बोल दो लक्ष्मी महारानी की जय। aghan गुरुवार में लक्ष्मी जी के ही पूजा करते काबर के जब से सतयुग से ही यह चले आत हवय। लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी के वो दिन सुबह के समय में स्नान वगैरह करके आज हमारे यहाँ लक्ष्मी जी आही करके ओकर बर चौक वगैरह बनाते चौक बना के उकर कड़ी बनाए रहते पूरा गली से लेकर के जहाँ तक अंदर तक जेकर लक्ष्मी जी बैठाए रहते वहाँ तक। और हर गुरुवार के शाम के दीप उप लगा के आंवला के पत्ती मंगाही, केला पत्ती मंगाही, आम पत्ती मंगाही, कलश रखही, लक्ष्मी जी रखही, ढाबा भरही चावल के, ऐसे करके शाम कन ले ही तैयारी करके रखते। बड़े सबेरे उठ के चार बजे, साढ़े चार बजे, तीन बजे, साढ़े तीन बजे ऐसे समय में उठ जाही। उठे के बाद स्नान वगैरह करके फिर लक्ष्मी जी के पूजा प्रारंभ करते। एक दिन में चार पहर तक, तीन बजे तक लक्ष्मी जी के चार बार पूजा हो जाथे। एक बार तो सुबह पाँचे बजे कर लेते हैं, पाँच, चार, पाँच बजे के बीच में, फिर ओकर बाद नौ, दस बजे, फिर ओकर बाद बारह, एक बजे भोजन कराही लक्ष्मी जी ला, फिर ओकर बाद संध्याकालीन में पूजा करके फिर लक्ष्मी जी के धूप दीप देखा के फिर पूजा करके जैसे तैसे अपन सामान ला रखते। दूसर दिन <clears throat> शुक्रवार के सुबह उठ के जो कड़ी बनाए रही, आ, जो ये बनाए रही, बोला सब ला फिर तहाँ मिटा देते हैं। शनिवार तक नहीं रखें बोला, एक दिन में ही रख के मिटा देते। यही लक्ष्मी जी के प्रतीक मान के एक बार बहुत दिन पहली जब भगवान कृष्ण जी और लक्ष्मी जी दोनों रहते, बलराम और कृष्ण जी ल कुछ कष्ट भी होते वो बीच में, वो सीरिया घसनीन के घर चल देते हैं लक्ष्मी जी है, तो ओकर बर ओ मन दोनों जीवन नहीं चाहे बीच में, तो बहुत कष्ट पाते बलराम और कृष्ण एक कहानी है ओकरो। और वही ओकरे यादगार में आज भी लक्ष्मी जी शाम के घर से अपन निकलते हैं बुधवार के सुबह सुबह तक हो तक ककरो भी घर में जेकर घर खुला पाते हैं ओकर घर जाते हैं, वही खुला घर मिल ही करके ही सब के सब अपन साढ़े तीन चार बजे उठ जाते हैं। उठे के बाद नहा धो के तैयार होके लक्ष्मी जी के पूजा प्रारंभ कर देते हैं। ये समय गुरुवार जो है चार ठो पड़त हवय, ओकर बाद फिर मंगलवार के पूर्णिमा के बाद फिर वो हो जाही, दूसरे लग जाही, पूस आ जाही। तो ऐसे करके एक हर वर्ष पूजा लक्ष्मी जी के किए जाथे। हर aghan गुरुवार बर कभी कभी पाँच ठो पड़थे, कभी चारे ठो पड़थे। चार ज़्यादा पड़थे, पाँच अचानक एक आध ठो पड़थे, ते अक्सर बहुत कम पड़थे। वो दिन आंवला के लकड़ी से बनथे, आंवला के काठ से, से भगवती लक्ष्मी जी के मूर्ति बनाए रथे, फिर ओकरे ढाबा बनाए रथे, ओकरे पीढ़ली बनाए रथे बैठे के, और ओकरे हाथी भी बनाए रथे। ऐसे करके और आंवला के ही लकड़ी के बनवा के ओकरे पूजा करथे, जेकर नाम से आंवला के भी विशेष महत्व है। प्रेम से बोलो लक्ष्मी महारानी की जय।